नमस्कार किसान साथियों, मैं हूँ आपका पटेल भाई। Krishi Network के यूट्यूब चैनल में आपका तहे दिल से स्वागत करता हूँ। दोस्तों, आज का एपिसोड है सागौन या टीकवुड। इस द्विबीजपत्री पौधे की किस तरह से खेती की जाए और ज़्यादा से ज़्यादा किसान मेहनत कर कर अपने खेतों में उत्पादन ले सकें, इस बारे में आज हम जानकारी जानेंगे। सागौन या टीकवुड यह द्विबीजपत्री पौधा है। यह चिरहरित यानी वर्ष भर हरा भरा रहने वाला पौधा है। सागौन का वृक्ष प्राय अस्सी से सौ फुट लंबा होता है। इसका वृक्ष काष्ठीय होता है। इसकी लकड़ी हल्की, मजबूत और काफ़ी समय तक चलने वाली होती है। इसके पत्ते काफ़ी बड़े होते हैं। फूल उभयलिंगी और संपूर्ण होते हैं। सागौन का वानस्पतिक नाम टेक्टोना ग्रैंडिस या बहुमूल्य इमारती लकड़ी है। दोस्तों, भारत में सागौन के कई प्रकार हैं, जैसे नीलांबर, मालाबार सागौन, दक्षिणी और मध्य अमेरिकन सागौन, पश्चिमी अफ्रीकन सागौन, आदिलाबाद सागौन, गोदावरी सागौन, कोन्नी सागौन। अभी हम इस पेड़ के लिए उपयुक्त मौसम के बारे में जानेंगे। सागौन के लिए नमी और उष्णकटिबंधीय वातावरण जरूरी होता है। ये ज़्यादा तापमान को आसानी से बर्दाश्त कर लेता है, लेकिन सागौन की बेहतर विकास के लिए उच्चतम उनचालीस से चौवालीस डिग्री सेंटीग्रेड और निम्नतम तेरह से सत्रह डिग्री सेंटीग्रेड उपयुक्त है। 1200 से 2500 मिलीमीटर बारिश वाले इलाकों में इसकी अच्छी पैदावार होती है। इसकी खेती के लिए बारिश, नमी, मिट्टी के साथ साथ रोशनी और तापमान भी अहम भूमिका निभाता है। दोस्तों, सागौन की खेती के लिए मिट्टी कैसी होना चाहिए? सागौन की सबसे अच्छी पैदावार जलोढ़ मिट्टी में होती है, जिसमें चूना, पत्थर, शिष्ट, शेल, भूसी और कुछ ज्वालामुखी चट्टानें जैसे कि बेसाल्ट मिली हो। वही इसके विपरीत सूखी, बलुआई, छिछली, अम्लीय और सिक्स पीएच और दलदलीय मिट्टी में पैदावार बुरी तरह से प्रभावित होती है। सॉयल पीएच यानी मिट्टी में अम्लता की मात्रा की खेती के क्षेत्र और विकास को निर्धारित करती है। सागौन के वन में सॉयल पीएच का रेंज व्यापक है, जो फाइव जीरो से आठ जीरो के सिक्स फाइव से साढ़े सात के बीच होता है। सागौन में कैल्शियम, फास्फोरस, पोटेशियम, नाइट्रोजन और ऑर्गेनिक तत्वों से भरपूर मिट्टी सागौन के लिए बहुत बेहद मुफीद है। कोई शोध परिणाम से सागौन के विकास और लंबाई के लिए कैल्शियम की ज़्यादा मात्रा बेहद जरूरी होती है। दोस्तों, सागौन की रोपाई के तरीके फैलाकर या छितराकर या क्रमिक या डिबलिंग तरीके से पाँच से दस फीसदी से अलग रखकर बुआई की जाती है। क्रमिक या डिबलिंग के तरीके से बुआई ज़्यादा फायदेमंद होती है, अच्छी और मजबूती से बढ़ने वाली होती है।
आमतौर पर कैरियों को ऊपरी शेड की ज़रूरत नहीं होती, सिवा बहुत सूखे इलाकों के जहाँ सिंचाई की ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती, ऐसे हालत में यहाँ खरपतवार भी नहीं पनप पाता। किसान साथियों, आमतौर पर सागौन के पौधे की कटाई छटाई पौधारोपण के पाँच से दस साल के बीच की जाती है। इस दौरान जगह की गुणवत्ता और पौधों के बीच का अंतराल को भी ध्यान में रखा जाता है। वही अच्छी जगह और नज़दीकी अंतराल वाले पौधे की पहली और दूसरी छटाई का काम पाँचवें और दसवें साल पर की जाती है। दोस्तों, सागौन पौधारोपण के बीच अंतर फसल जो होती है वो शुरुआती दो साल के दौरान सागौन की खेती के बीच में अंतर फसल उगाई जाती है, खास कर कर वहाँ जहाँ कृषि योग्य भूमि है। एक बार जब भूमि को पट्टे पर दे दिया जाता है तो पट्टेदार भूमि की सफाई, खूंटे जलाना और पौधारोपण का काम शुरू कर देता है। सागौन की खेती के बीच आमतौर पर गेहूँ, धान, मक्का, तिल और मिर्च के साथ साथ सब्जी की खेती की जाती है। कुछ फसल जैसे जूट, कपास, कद्दू, खीरा, गन्ना, केला, इनकी खेती नहीं की जाती। सागवान के पौधे कहाँ से चुने और कहाँ से खरीदें? आजकल बहुत सारे किसान सागवान की खेती के बारे में सजग हो चुके हैं। सभी जिलों के बड़ी बड़ी नर्सरियों में सागवान के पौधे मिल जाते हैं, लेकिन हमें सागवान के टिश्यू कल्चर किए हुए पौधों अच्छा उत्पादन कम खर्चे में दे सकते हैं। टिश्यू कल्चर सागवान पौधे आपको किसी सामान्य नर्सरी में नहीं मिल सकते। इसके लिए आपको स्पेशल टिश्यू कल्चर सागवान नर्सरी में संपर्क करना होगा। जैसे एक वर्ष पूर्व अगर आप नर्सरी से सूचित कर देते हैं तो आपको समय पर बेहतरीन पौधे मिल सकते हैं। सागवान का पौधा रोपण करते वक्त उसकी ऊंचाई लगभग एक से डेढ़ फीट होनी चाहिए, उससे ऊंचा पौधा नहीं होना चाहिए। एक से डेढ़ फीट ऊंचा पौधा एक साल पुराना होता है, इससे पुराना पौधा ना चुने। दोस्तों, सागवान खेती के लिए पौधे लगाते वक्त गड्ढों में मिट्टी के साथ कंपोस्ट खाद का मिश्रण करें। ज़्यादा से ज़्यादा केवल सेंद्रिय उर्वरक का ही इस्तेमाल करें। पहले तीन साल तीन महीनों में एक बार कंपोस्ट खत खाद देना जरूरी है। पहले तीन साल रासायनिक उर्वरक पंद्रह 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 साल में दो बार बारिश के दिनों में पचास पचास ग्राम प्रति पौधा देना फायदेमंद होगा। अच्छे उत्पादन के लिए तीन साल पश्चात भी हर चार महीनों के बाद कंपोस्ट खाद देना चाहिए तथा बारिश के दिनों में एक दो बार रासायनिक उर्वरक पंद्रह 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 देना बेहतर होगा। किसान साथियों, सागवान पौधे लगाने के पश्चात आपको खेती क्षेत्र के सात बारह पर सागवान पेड़ों की नोंद तलाटी से करना जरूरी है। साथ ही बदलते वन विभाग के नियमों को पालन करके वन विभाग को आपके सागवान खेती की सूचना देना और मंजूरी लेना आवश्यक है। सागवान पेड़ काटने के लिए तैयार होने पर भी कटाई के लिए वन विभाग की पूर्व सूचना लेना आवश्यक है। आप सभी नियमों का अनुसरण करते हुए तो सागवान कटाई के लिए वन विभाग की कोई समस्या नहीं आएगी। सागवान की लकड़ियाँ कहाँ बेचना चाहिए? कुछ खास मार्केटिंग करने की आवश्यकता नहीं है। कई सारे व्यापारी सागवान खरीदने के लिए आपके खेत पर ही आएंगे। इतने सागवान की डिमांड मार्केट में है। आपके पास सारी कानूनी ज़रूरतें पूरी होंगी तो आप अच्छे उच्चतम दाम आसानी से पाएंगे। जैसे कि आधा एकड़ सागवान की लकड़ी से मिलने वाली लाखों रुपए की कमाई को करोड़ों में बदला है, बदला जा सकता है। सागवान से निर्मित फर्नीचर की डिमांड मार्केट में बड़े पैमाने पर है। बस आपको आपके सागवान लकड़ी को फर्नीचर में बदलने की कला आनी चाहिए या किसी कलाकार की सहायता से फर्नीचर बना के आप उसे बेचना चाहिए। आज सागवान की खेती की शुरुआत कर रहे हैं तो 14 से 15 साल के पश्चात बेजोड़ मेहनत से सागवान के रूप में सोना आपके हाथ में होगा। आगे आपको तय करना है सोना बेचना है या सोने से बने जेवरात बेचना है। दोस्तों और किसान साथियों, हमें इस तरह से नई नई फसल लगाकर अपनी उपलब्धियां बढ़ाना है, अपना उत्पादन बढ़ाना है। इस तरह से अगर आप एक बार इन पेड़ों को अपने खेतों में लगाते हो तो आप कुछ सालों के बाद अच्छी से अच्छी कमाई कर सकते हो, लाखों करोड़ों रुपए कमा सकते हो। सिर्फ हम अच्छी सी टेक्निक का, विज्ञान का उपयोग करें। मैं पटेल भाई आज का विषय यहीं पे समाप्त करता हूँ और Krishi Network के इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें।
हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो अगर पसंद आई है तो उसे लाइक करें, शेयर करें और हाँ, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आपको आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशंस मिलते रहें। धन्यवाद।